Hello guys, welcome to best knowledge. Today is my topic types of abortion. तो आज का जो टॉपिक है वो रहने वाला है कि आपको ये मालूम होना चाहिए कितने टाइप्स के abortion होते हैं। तो इसमें मैं पूरी डिटेल में आप लोग से शेयर करने वाली हूँ। इसमें फोर कॉलम्स है, राइट। तो फर्स्ट में ऊपर जो रहेगा इसमें कि कितने टाइप्स के abortion है, इसके बाद प्रेजेंटेशन क्या रहती है, देन पीवी एग्जामिनेशन क्या होगा, यूएसजी क्या रहता है। तो वन बाय वन करके आप लोग से मैं डिस्कस करूंगी, राइट। और इसमें पूरी डिटेल में डिस्कस करने वाले जितनी भी वुमन है उनको मालूम होना चाहिए जो कि मैरिड है। अगर वो किसी का अगर जैसे कि कोई प्रॉब्लम आती है abortion के टाइम पर क्या है, वो सब डिटेल में आप लोग से शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए इस चार्ट के अंदर कुछ abortion के टाइप्स बता रखे हैं जिस पे वन बाय वन करके आपको मैं डिस्कस करूँगी। जैसे कि इसमें फर्स्ट है threatened abortion. इस टाइम पर गर्भधारण की ट्वेंटी वीक पहले ही वेजाइनल से ब्लीडिंग होने लगती है, इसे हम बोलते हैं threatened abortion, राइट। नेक्स्ट इसके बाद आता है inevitable abortion, यानी कि गर्भावस्था के टाइम पर क्लिनिकल कॉम्प्लिकेशन आने लगती है। अगर कोई भी वुमन प्रेग्नेंट होती है उस टाइम पर क्या होता है, कुछ ऐसी कॉम्प्लिकेशंस आती हैं तो उस टाइम पर यानी कि उनको प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, ठीक है। और वेजाइनल से ब्लीडिंग के साथ साथ लोअर एब्डोमेन पेन भी शुरू हो जाता है, तो उसे हम बोलते हैं inevitable abortion. इसके बाद नेक्स्ट आएगा incomplete abortion. इस कंडीशन में वेजाइनल ब्लीडिंग हो सकती है, राइट। यानी जो incomplete abortion होता है इस कंडीशन के अंदर वुमन को वेजाइनल से काफ़ी ब्लीडिंग होती है, यानी कि ब्लड आता है और उनके यानी कि स्टमक में भी पेन होने लगता है और लोअर एब्डोमिनल पेन शुरू हो जाता है, तो इसे हम बोलते हैं incomplete abortion. इसके बाद नेक्स्ट complete abortion. इस कंडीशन में यानी कि इस टाइम पर इस abortion के तहत सर्विसेज बंद हो जाती है, ठीक है। मतलब इस चीज़ को आपको ध्यान से सुनना चाहिए। जैसे कि जो complete abortion होता है इस abortion के टाइम पर सर्विसेज बंद हो जाता है और यूट्रस स्मॉल हो जाता है यानी कि छोटा हो जाता है और माहवारी आरंभ हो जाती है, यानी कि जो ब्लीडिंग है वो शुरू हो जाती है, राइट। नेक्स्ट है missed abortion, जिसे हम मिस्ड कैरेज भी बोलते हैं, राइट। इसमें क्या होता है, सिक्सटीन वीक के बाद या इससे पहले जब बच्चा स्टमक में यानी कि गर्भ में ही डेड हो जाता है तो इसे हम बोलते हैं missed abortion, राइट, या मिस कैरेज भी बोल सकते हैं। तो ये हैं इसके टाइप्स। और इसमें जो बता रखा है प्रेजेंटेशन क्या है, प्रेजेंटेशन में क्या होता है, जैसे कि threatened abortion था, इसमें पेन होती है, ब्लीडिंग, जो कि मैंने आप लोगों को अभी बताया है, ठीक है। और तो इसमें जैसे जैसे मैंने आप लोगों को बताया वो पूरा डिटेल इसमें आप लोगों के साथ शेयर करूँ। और जिसमें पीवी एग्जामिनेशन में क्या रहता है, ओएस क्लोज हो जाता है, ओएस ओपन रहता है, ओएस ओपन क्लोज हो जाता है। complete abortion में ओएस क्लोज रहता है और मिस कैरेज में भी क्या होता है, इसमें ओएस क्लोज रहता है। यूएसजी में क्या होगा, नॉर्मल, एंड इसमें क्या होगा, इंटरयूट्राइन प्रेगनेंसी और next intrauterine pregnancy with dilate cervices, जो कि मैं अभी आप लोगों को बता भी चुकी हूँ। Ten products of कंसेप्शन नेक्स्ट है empathy uterus absent cardiac cavity. तो ये Types of Abortion है जिसमें मतलब कि आप लोगों को पता होना चाहिए कितने टाइप के Abortion होते हैं, जिसके अंदर नेम है, प्रेजेंटेशन क्या रहेगी, इसकी एग्जामिनेशन क्या है, यूएसजी क्या रहेगा, राइट। तो आज के लिए इतना ही and thank you for watching my video.